करनाटक बिदानजबा चुनाफ के लिए उमीदवार लगातार नामांकन दाखिल कर रहे हैं। इसी कड़ी में सोमवार को करनाटक के कॉंग्रेस अध्यक्ष दीकेश शिफकुमार ने भी अपना नामांकन कनकपुरा निर्वाचुन सीट से दाखिल किया है। अपने नामांकन से पहले कनकपुरा में उन्होंने रोचो भी किया। दीकेश शिफकुमार के रोचो में हजारों की संख्या में लोग जुते जो बड़े जोश के साथ कॉंग्रेस की जीत के नारे लगाते नजर आए। आपको बता दें करनाटक अध्यक्ष दीकेश शिफकुमार ने नामांकन भरने के बाद दावा किया कि उनकी पार्टी 150 सीटों पर जीत हासल करेगी। भी जीत क्यों लेगेश का लगाते लेंगांदी प्रूण्ठी आए। वहीं डीके शिवकुमार के 150 सीटें जीतने के दावे पर बीजेपी की तरफ से भी प्रतिक्रियाज सामने आई हैं करनाटा के मंतरी सी एन अश्वता नारायन ने कहा कॉंग्रेस अपनी वर्तमान संख्या 89 तक भी नहीं पहुच पाएगी वो अपनी मौजूदा संख्या को पार नहीं कर पाएगे उन्होंने कहा कि बीजेपी आसानी से बहुमत के साथ सत्ता में वापसी करेगी वहीं जग्दीश शेटा के कॉंग्रेस से हाथ मिलाने पर करनाटा के मंतरी सी एन अश्वता नारायन ने क्या कहा आये सुनते हैं अजगी शेता हैं बदादी कि पूर्व मुख्यमंत्री जग्दी शेटार ने टिकट ना मिलने से नाराज होकर बीजेपी से स्तीफा देकर कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया है उमीद है कि शेटार अपनी हुबली धारवार सीट से कॉंग्रेस के टिकेट पर चुनाव लड़ेंगे गौर तलब है कि 10 माई को करनाटक में विदानसबाद चुनाव होंगे और 13 माई को वोटो की गिंती के बाद चुनाव परिणाम खोशिप किये चाहेंगे इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बनी रही वन इंडिया हिंदी के साथ